हेलो बच्चोब गूड मॉर्णिंग वेलकम टू श्रल अन्लine क्यूंज देखके आज आपका इंग्लिज का टेस्ट है ठीक है मैं इंग्लिज का पहले से पेज प्लिदय को आपका ही हिंदी का हो चुका है आपका का यह मैत का हो चुका है अब हम हिंदिका करेंगे सबसे पहले सब्जेक्ट डालिंग सब्जेक्ट क्या है इंग्लिश इंग्लिश और यहां पर देट मैंशन करेंगे ट्वेंटी सिक्स टैस्ट लगा हुआ है नहीं लगा तो लगाईगे फिर 11-2021 इतना होगी जाए फिर ने नहीं डाल सकते हो तो अब पेरेंस से डल राएंगे ठीक है डालेंगे कोशन क्यू यू यू एस कोशन वन क्या है डिक्टेशन डालो डी आई सी sorry, had in capital letter में डालना था D I C T A T I E O N Dictation हो गया साभी का इतना? होगे सब्सक्राइब दिख्टेशन के हेड़ेंग चलिए नेक्स आप पर इन नमबर डाल देंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ओजे 10 चलिए वन नमबर के सामने लेखेंगे C C for cat दिखो जल दिख लिया फिर टू नमबर पर आएंगे 2 नमबर पर लिखेंगे U for umbrella लिख लिया फिर 3 नमबर पर आएंगे लिखेंगे R for rabbit हो गया फिर 4 नमबर पर लिखेंगे Q for queen फिर लिखेंगे 5 नमबर पर लिखेंगे फिर 6 नमबर पर लिखेंगे V for van 7 नमबर पर लिखेंगे P for parrot 8 नमबर पर लिखेंगे I for ice cream और 9 नमबर पर लिखेंगे E for elephant और 10 नमबर पर लिखेंगे W for watch यह हमारी रिक्टेशन complete हो गई होगे सभी का इतना अब नेक्स पर आएंगे और नेक्स पर डाल देंगे पहले सब्सेक्ट E N G L I S H English फिर डेट डेट क्या है 26-11-2021 फिर डाल देंगे question number 2 Q U E S question 2 write A to P W R I T E write A T O 2 A to P यहां पर आपको A से लेके P तक के लाटर लेखने जासे की A B Z D हो गया फिर E F G H I J K L M N O P और सभी बच्चे A to P proper लाइटिंग में और लाइन पर करेंगे इतना होने के बाद कि नेक्स पेस्ट पर आए जाएंगे इसमें बनेगे पिक्चर कोई टफ नहीं आगा नहीं बनती है तो इसकी जगा कुछ भी बना सकते हैं ठीक है मैंगो बना दीजिएगा जो सिंपल हो वो बना लीजिएगा चलिए सबसे पहले सब्जेक्ट डालेंगे सब्जेक्ट क्या हैं इंग्लिश E N G L I S S इंग्लिश फिर डिट डिट क्या है 26-11-2021 हैडिंग डालो क्यू यू ए एस एच कुर्शन नंबर 3 क्या है ये हैडिंग डालो ल डबलो क्या है लूग एक ट द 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 लुक एक पिक्चर राइट फस्ट लेटर और इनकी जो पिक्चर बनेगे इनका फस्ट लेटर लिखने जिसे यह क्या है आइसक्रीम तो आइसक्रीम का फस्ट लेटर क्या है यू यू का फस्ट लेटर फिर काइट का फस्ट लेटर और फिर सी और सी का फस्ट लेटर इतना हो G L I S H English audit 26-11-2021 और डाल देंगे कोशन नमबर 4 Q U E S question 4 matching M A T C H I N G matching capital letter to small letter ठीक है चली मेरे साल लखेंगे C C के निचे लखेंगे E E के निचे लखेंगे G G के निचे लखना है O और O के निचे लखना है U हो गया अब C के सामने हैं कि में लखेंगे यहां पर E small E two lines में फिर E के सामने लखेंगे C C के सामने लखेंगे O O के निचे लखेंगे U और U के निचे लखेंगे G अब यहां पर small letter यहां पर capital letter हो गए अब इनको match करेंगे जैसे C for cat कहा है यह है नहीं यह है यह यह तो इसको इससे match कर दो इसी तरह से capital letter से small letter को आपको match करना इतना होने के बाद next page पर आएंगे subject डालेंगे E N G L I S H English 26-11-2021 ओके और सभी अपने बच्चे की copy पर name जारू डालना भूल गई थी चीक है डालेंगे Q U E S question 5 पर क्या है write next letter W R I T E write N E X T next letter L E T T E R next letter यहनाँ तो next letter में आपको जो भी और इस नेक्स लै्टर है आपके small letter में जैसे की H एच यह उता है यह लिखिए इन्हें प्र यूू-उ ने लेटर वी लिखिए अपे इस टो हो और भाम से किजए उसके बाद पर हम नेक्स पेज़ पर आएंगे लास्ट है हमारा डेट आ लेंगे E N G L I S H इंगलिश और डेट 26 11-2021 और कोशन नमबर 6 Q U E S कोशन 6 6 में क्या है राइटिंग W R I T I N G राइटिंग राइटिंग में आपको स्मॉल लाटर की खरानी हमने कर क्लास में भी खराई थी आपको U फिर टू फिंगर के गर्फ छोड़के V फिर डबलू और ये X हो गया तो आपको U स्मॉल यू बनाना है बीच की टू लाइन्स में ठीक है फिर V डबलू X X